यहां पर आप देख सकते हो बहुत ही इंपोर्टिन कोश्टन है आपको बताया था यह पॉराइटी चेंज केने का बाद क्या होगा यहां पर चलिए स्टार्ट करते हैं और पॉराइटी चेंज के के देखते हैं अज कैसे इस कुछन को सॉल्ट करें ठीके गाइस और अगर आ यहां पर आप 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 देख सकते हो इक पॉस्टी पॉराइटी चेंज़ा जाना होता तो बहुत जी जी होता पर बहुत ही शुपर करता रहा हूं ऐसा तो नेटवट को सॉट्पर पॉस्टेंब को बहुत सा तरीका है तो आप यहां पर सुपर पॉस्ट्री CT अच्छ का वीडियो और यहाँ पर आप देख सकते हो मैं सबसे पहले क्या करूंगा सबसे पहला जो रूल इस सूपर पोजिशन का किसी एक सूर्स को एक्टिव रखना है और एक को डियाक्टिव कर देना ठीक है तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैं पहले इसको एक्टिव कर देता मैं यहां पर 100 Г को कर रहा है 100 điều कर रहा हूं के यह 100charger ऑल्त हो गया Active और 100 हो गया Active तो 20 V को क्या the active होना पड़ेगा तबी तो super position का concept यह बूंद होगा यो जागा de-activity o कि यह हो गया de-active हो गया यह de-active हो शुका है तो इसे में short circuit कर सकता हूं यहां पर दिय अगर यहां पर voltage source है इसलिए मैं इसे sort circuit कर रहा हूं अगर यहां पर current source होता तो मैं उसे open circuit करता हूं ठीक है यहां पर हो क्या sort circuit अब शुलो यहां पर मैं के भी अप्लाई कर रहा हूं करना है और यहां पर मैं के फिल अपलाई करूंगा तो यहां पर आप देख सकते हो के वे लिखने के लिए क्या रोल है मैं एक जिखने हाँ और यहां पर आपाइड कर चुकर यहां साथ मुझे अपर कर रहा हुँ यहां पर एक स्सक्या। 4 हो जागा दुनको add करेंगे 4 हो जागा cancel out करेंगे 25 Ampere आपका current आजागा आइवन आजागा ठीके गाइस तो यहाँ पर 25 Ampere आ चुका है current आप चलो इसको de-active करते हैं और इसको active करते हैं यहाँ पर क्या होगा अब देख सकते हो यहाँ पर मैं इसको कर रहा हूँ de-active मैं इस आप इसको यह minus और यह plus okay यह minus हो गया और यह plus हो गया ठीके गाइस तो चलो यहाँ पर आप आप देख रहे हैं इसका क्या आएगा और i2 का value क्या हो रहा है यह हो जाएगा मेरा i2 यहाँ पर मैं pro करा रहा हूँ i2 current और दोनों को plus करेंगे total current मुझे find circuit के total current मुझे मिल जाग आपड़ेगा पमझे मुझे Ninja लिखना पड़ेगा तब आपला होगा ना चलो यहाँपर के order क्यूं एक्व एक्वेशन यह मेरा हो चुका है कि को अधुग माइक्टिव में और यह क्या ह duplic a यहाय चलो कि को मैं आहां को इस आहाँद पर देता हुग सकता हो मैं आहसी में current enter कर रहा है वो इनेगेटिव से एंटर कर रहा है पोजिव से लेप कर रहा है जहां से current एंटर कर रहा है वो साइन हम तो consider करेंगे तो मैंने यहां पर consider किया minus ओके और यहां पर मैं plus यहां पर current enter करेगा i1 i2 यहां पर हो जाएगा i2 हो जाएगा इसकोल टू क्या हो जागा और यहां पर क्या हो जागा अगर मैं इस equation को modify कर रहा हूं तो मुझे मिल जागा यहां पर 4i2 is equal to 20 यहां पर मुझे i2 का value find करना है अगर i2 का value मुझे find करना है तो मैं क्या करूंगा इन दोनों को divide कर दूंगा i2 का value हो जागा 5 ampere 5 ampere आ चुका है i2 का value और आप यहां पर देख सकते हो यहां पर मैंने 25 ampere find किया था तो अब यहां पर मैं क्या करूंगा आप मैं एक equation equation लिखूंगा i2 i1 plus i2 दोनों को plus करेंगे तो मुझे total number of current मिल जाएंगे आप ठीक है total number of current मिल जाएंगे तो मैं दोनों कर रहा हूं plus यहां पर जाए 25 25 plus 5 okay तो यहां पर आ रहा है 30 ampere total number of current आ गया so guys यहां पर plus और minus को जो मैंने प्लाइटी शेंग किया था इस मिन जब यह current follow करेंगा ठीक है तो दोनों यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर यहां से minus से flow कर रहा था यहां से plus से flow कर रहा था इसलिए वहां पर minus हो गया था ठीक है तो यह था सुपर पोशिष्ण का concept और प्राइटी शेंगे मैं आपको बता दिया कि क्या होता है यहां पर चलते है next question कि तरफ यहां पर एक voltage सुपर पोशिष्ण थिरम से find कैसे यहां पर निकालेंगा आए ओके गाइस अगर find करना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा सुपर पोशिष्ण के concept इसमें मुझे अपलाई करना पड़ेगा यहां पर एक source दिया हुआ है current source और यहां पर दिया हुआ एक voltage source दिया हुआ है ठीक है तो सबसे पहले अनों क्या करते है सुपर पोशिष्ण ने जब 2 source दिया हो या 200 ज्यादा दिया हो तो बाकी सब को किसे यह को active रखते है ठीक है तो मैं यहां पर जा रहा हुँ सबसे पहले इसको active करूंगा और इसको मैं active करूंगा जब इसको मैं active करूंगा तो क्या होगा आप देख सकते हूं सबसे पहले मैं इसको active करूंग तो मैं है मैं अगर 20 V को active रहा हूं इसे में active कर रहा हूं ठीक है इसे active कर रहा हूं कि और इसे मैं कर रहा हूं 5 ampere is deactivated here, क्या हो जाया इस तनी अग्ठीव हो चुका है यहां पे इंप और यहां पर यहां पर चुक है तो क्या दी आक्ठीव जब भी अगर कोई current source को करने की बात करते हुए क्या हो जाएगा वो जाएगा open circuit हो जाएगा ठीक है अगर what is source deactivate हो रहा है तो क्या हो जाएगा short circuit हो जाएगा ओके guys तो यहाँ पर मुझे deactivate करना है current source को तो मैं इसे क्या इसे open कर दूँगा न मैं इसे open कर दूँगा तो मैं new circuit row नहीं कर रहा हूं मैं इसी में adjust कर रहा हूं अब देख सकते हूं तो मैं इसको कर रहा हूं open circuit अगर मैंने इसको open circuit कर दिया यहाँ पर तो इसने current क्या जाए जीर open circuit means क्या current is zero here तो यहाँ पर current zero जा रहा है इस resistance का current यहाँ पर zero हो जाएगा अगर इसका current अगर zero हो जाया इसको start circuit यहाँ पर default circuit से रहना यहाँ पर यहां पर इसके क्रेंट फाइंड करना है ठीक है तो मैं इसको क्रेंट यहां पर सेमी क्रेंट जा रहा है ना सिरीज में क्रेंट क्या सेम फ्लो करता है यहां पर आइक में जो क्रेंट फ्लो करेंगा हो क्रेंट यहां फोर में भी फ्लो कर रहा है ठीक है ना तो मैं इसको क्या स things connection के फिर रेक्षcję कर रहा हूं मैं इसमें case VL apply कर देया हूं okay KVL मैं इसको I1 supposed zu that मैं इसको I1 मान लिया okay I1 तो यहाँ पर मैं KVL apply कर रहा हूं KVL और KVL के rule आप लोग अपता है यहां competitor कैसे ही ऐहां चेपने होता है meant to be resistance तो कि από नेखसे आइब करने कि यहां पर व्योंroleड करेब करने मीश पर सिरेisée इसलिए यहां पर प्छसम इनल रसम इंद जाया हूँड लिहा आहिए थी बनाते थिक है तो आप लेकैं सकते हैं यहां पर यहां नुद आईएगा था और यह हो जाएगा 4 I1 हो जाएगा स्कल्ट्र क्या होगा? 0 हो जाएगा इस स्क्रेशन को मैं मोडिफाइब कर रहा हूँ और यहां पर हो जाएगा 9 और यहां पर मुझे एंसर मिलने वाले है I1 की तो आप देख सकते हो एंसर क्या आने वाला है 20 9 और दोनों के कैंसिल आट कोड़ों को तो आजाएगा 2.2 Ampere आजाएगा तो यह आचुका I1 का वैलू अब मझे चलना हो यहां पर I2 का वैलू फाइंड करना जब मैं I2 का वैलू फाइंड करूंगा तो मैं इसे कर दूंगा de-active और इसे कर दूंगा ठीक है guys यहां पर यह short circuit हो चुका है और आप देख सकते हैं यहां पर short circuit हो चुका है और चलो अब यहां पर मैं इसमें आप आप देख सकते हो कि यहां से current flow कर रहा है Suppose डाइट कि मुझे अब एक और current फाइंड करना I2 दोनों को मैं plus करूंगा तब अब यहां मुझे total number of current मिलेंगे ठीक है guys total number of current क्या होता है इक source को मैंने active किया मालो मैंने इसको active किया था भी ठीक है यहां सो जो voltage 20 के काल जो current flow रहा था इसमें वो मैंने find कर लिए सबसे पहले ठीक है guys अब मुझे find करना है कि 5 Ampere जो है यहां से current णिकालगा क्योंकि यह तो आगे कि दुए ज़्याँ था रहा था इससे minus करता तो इसका good हाता यहां पर क्या रहा है यहां पर यह आरा यहां से तो यहां से कुछ न कुछ current यहां पर drop होगा उसके बाद यह division होगा होगा current division रूल में तो आप देख सकते हो यह यहां से जा रहा है करेंट ऐख स्वा रहा है और यह आप देख स्वाएंड करा है density करऊंद दिख्राइव ओ Jul ऑपलाई करूंगा था iki हम इसे हों हाँ सिस्म entr दिवेजरन रूल करेंट यहां पर आ रहा है कहा है यहां पर 5 ampere current आ रहा है यहां पर क्या करना होगा आपको सबसे पर जो टूटल क्या करना है यहां से अगर माल लो मुझे इसके एक रास्ट करा है तो मैं इसको इन्टू करा हूं यहां पर पर नाई हो जागा यहां पर जागा यहां पर जागा 9 हो जागा दोनों को cancel out कर रहा है तो आपका answer आ रहा है यहां पर 2.78 okay 2.78 ampere आ चुका है i2 का value ठीक है मैंने i2 का value find किया है अभी तो मैंने बस i2 का value find किया अब मुझे total number of current find करना अगर मुझे total number of current find करना है इसके cross मुझे क्या करना पड़ेगा मुझे दोनों current को plus करना पड़ेगा तक मैं plus कर दूंगा दोनों को answer मुझे मिल जाएगा ठीक है तो चलिए मैं यहाँ पर start करता हूं i मुझे find करना है total number of current find करना है ठीक है i1 मुझे यहाँ पर मिला है अभी क्या मिला है 2.22 ampere i1 है मेरा और i2 क्या है मेरा है i2 मैंने find किया है यहाँ पर 2.78 मुझे अब i find करना i find करने के लिए मुझे करना पड़ेगा दोनों को plus यहाँ पर मैं रिखने को i1 plus i2 अब मैं दोनों को plus करना हूं ठीक है तो i is equal to यहाँ पर क्या जाए कि 2.22 sorry यहाँ पर plus होगा ना plus 2.78 अगर दोनों को आप plus कर रहे हो तो आपका answer यहाँ पर आने वाला है 5 ampere ओके गाईस तो यह आचुका है 5 ampere आपका answer जो कि मैंने super position theorem से find किया ठीक है मैंने अगर आपके revision लेना चाले मैं आपको revision करा जाना हूं सबसे पहले मैंने इसको active रखा था और इसको deactive रखा था ठीक है guys यहाँ पर मैंने kb apply किया minus से current flow कर रहा था जब भी minus से flow करता है इसको minus में लिखते है ठीक है 20 हो गया plus यहाँ पर जा रहा था plus से enter कर रहा था यह हो गया 5 I1 हो गया यहाँ पर भी plus से enter कर रहा था यह क्या जागा 4 I1 अब इसको फिले minute current कैया यहाँ तो जब Mountaines शूर होता है यहाँ पर 0 current जा रहा था यह गो पर इसकड़ से sub waving और यहाँ पर करट जाएगा तो इसके लिखा था कोई current ही नहीं जा रहा था भी मैंने यहां पर 4 I1 ले लिए इसको 0 जब करूशु को मैंने मडिक्षा किया तो मुझे मिल गया यहां पर I1 का value 2.2 ampere आगे ठीकिक करें आप मैंने जब last में मैंने इसको active किया और इसको de-active कर दे active करने का मतलब मैंने इसको short circuit कर दिया और इसको active रखा यहां से तो current रहा था अब यहां पर current डिवाइड हो रहा था इसमें कैसे पता चले इसमें क्या जा रहा है अगर दोनों का value अगर equal होता मालों यहां पर 5 Ohm होता तो मैं पता लगा सकता था कि 2.5 इसमें जाए 2.5 इसमें जाए 2.5 इसमें जाए चूँकि जब भी resistance का value अगर same ह इसमें जाए बाइड हो रहा हो पस दो element में हो रहा हो तो क्या same current मतलब दोनों में half of current divide होगा दोनों में same equal amount of current divided हो और यहां पर equal amount of current divided नहीं हो रहा था क्यूंकि इसका value था 5 Ohm और इसका था 4 Ohm इसलिए मैंने current division rule अप्लाई किया current division rule मैंने यहां प्राइड किया मुझे इसक प्राइड के वीडियो चालते हैं तो मैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें अगर वीडियो पसंद नहीं तो like कर दिजेगा और यहां पर आपको product levels complete कर जाएगा RRBG and SECJE का तो अगर अभी तक मैंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं की तो subscribe जरूर किजेगा और मैं आपके प्रैक्टिस सेट इसका आने वाला हूँ जनल साइन्स का ठीके गाइस तुम तक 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 बेग गुडबाय और श्टेटिन मैं चैनल स्मार्थी जोन पर स्मार्ट एंसे